स्टेमल आएफ्रेम आज हम आएफ्रेम के बारे में स्टेड़ी करेंगे आएफ्रेम मिन्स क्या होता है कि एक वेब पेज में दूसरा वेब पेज दिखाने के लिए आएफ्रेम का यूज होता है तो उसका जान स्टेड़ी करेंगे और उसके बाद हम पोरा इएफ्रेम स्टेड़ी करेंगे जैसे कि आएफ्रेम नामका एक टैग है जिसका एक एक अच्रिबुट है एक यूज इक लुमिक टैग हम और आएफ्रेम को हम आएफ्रेम के जल प्राह Spencer तो जैसे कि मैंने पले बता दिया कि हमें आइफ्रेम का यूज एक वेब पेज में दूसरा वेब पेज दिखाने के लिए होता है तो मैंने अभी e-business solution का एक website URL ले लिया है और मैंने आइफ्रेम डाल दिया अभी source में जो पेज हमें दिखाना है वो पेज का URL डालता हूं और बस इतना ही जंटेक्स है उसका अभी हम यह site refresh कर देते हैं तो देखो हमें यह आइफ्रेम में आ गया है अभी यह बहुत छोटी साइज में आ गया है तो हमें क्या करना है उसको style देनी है उसकी width, height बढ़ानी है तो हम जैसे की हमने last time सब जब style योज किया है वो हमें यहाँ पे भी योज करना है और style योज करके उसका height और width हमें जितनी चाहिए उतनी लेनी है जैसे की हमने पिस्टे चाप्टर में भी देखा है हम width, height उसकी % में में दे सकते है पिक्सल में दे सकते है तो हमने यहाँ पे अभी उसका width और height करना है काम खतम हो गया है देखिए इस तरह से तो मैं उसको थोड़ा बड़ा देता हूं पूरे page में आ जाए इस तरह से इस तरह से इस तरह से आइफ्रेम का यूज यह होता है कि हमें थर्ड पारटी कोई page हमारे page में दिखाना है तो हम उसका यूज कर सकते हूं आइफ्रेम का खुबके भी एट्रविट से आप स्टाइल से भी दे सकते हैं कोई प्राब्लम नहीं इसमें इस तरह से हमने उसका height और width डिफाइन किया और उसका border उमर गिया मैंने भी आपे width उसका 100% कर दे तब जितना page है इतनी width लेके काम करेगा कर दो दो